कि मित्रों 11 एकाउंटि के अंदर सायक बई के अंदर आज अपने पढ़ेंगे साधी बिक्री बई और खाने वाली बिक्री बई कैसे तयार करें तो पेस नंबर 152 पे दिया गया सवाल नंबर 7 देखिए इसके अंदर आपको का हुआ है कि निमनल इकित वैवारों पर से परब बिक्री बई क्या करनी है तैयार करनी है तो सबसे पहले अपने क्या किया टाइडल दे रिया स्त्री परबात हाडवेर स्टोर्स की बिक्री बई बिक्री बई जब यह तैयार करो तो फॉर्मेट आता है तारीक उसके बाद आता है ग्रहक का नाम और यहां आवक बिल के तो चलिए स्टार्ट करते हैं 2015 जून एक तो यहां लिखते हैं वर्स 2015 जून एक नेहा को 20,000 का माल ती माज की साग पर बेचा बिल नमबर 87 में बेच दिया तो यह आपने क्या किया है नेहा को उधार माल बेचा है तो लेखा होगा तो यहां लिखेंगे नेहा खाते मेहा खाते बिल नमबर के अंदर आएगा कितना असी अब यहां पर कितने का माल बेचा है 20,000 का तो रखम में लिखेंगे अपने कितना 20,000 क्लियर उसके बाद देखिए तारिक आठ में क्या दिया है विदी स्टोर्ष को 10,000 का माल 5 प्रतिशत वैपारी बटा से बेचा मजदूरी के रुपे 400 सहीत का बिल नमबर 85 बेच दिया तो यह भी उदार वैवारे तो यहां लिखेंगे आठ तारिक नाम लिखेंगे विदी स्टोर्ष खाते विदी स्टोर्ष खाते रखम आपको कितनी दी हुगई है दस अजार बिल नमबर कितना है 85 दस अजार का माल 5 प्रतिशत वैपारी बटा तो दस अजार का 5 प्रतिशत किया तो कितना आया पांट सो तो बचा कितना 9 अजार पांट सो इसके बाद मजदूरी के रूपे जो 400 चुका हैं वो रोककड मजदूरी में चुका है इसके लिए उसका लिखा अपने का करेंगे रोककड बई के अंदर करेंगे तो आप लिख सकते हो या तारीक लिखेंगे june 8 मजदूरी का लिखा रोकड में चुकाने से अपने कहा करेंगे रोकड भई में करेंगे कहा लिखेंगे उसको रोकड भई अंदर अपने लिखा करेंगे रोकर खाते क्या करेंगे जमा करेंगे उसके बाद देखिए नेक्स तारीक में आपको क्या लिखा है तारीक बारा में रुपे 15,000 के माल का क्या किया विक्रे किया अपर देखिए यहां पर नाम नहीं दिया वह नाम नहीं दिया तो वैवार कैसा हो गया नकद हो गया और व्यवार है जिन व्यवारों का लेखा नहीं होता हूं व्यवारों का इस पश्च्टी करण आपको नीचे करना पड़ेगा कि किस कारण से आपने इस व्यवार को नहीं लिखा उसके बाद तारिक 15 में दिया है दस हजार का यंत्र त्रीमा को तीन हजार में बेच दिया अब यहां पर यंत्र बेचा है तो यंत्र क्या है संपती है तो संपती के वैवारों का लेखा संपती की खरीदी बिक्री का लेखा भी खरीद बई और बिक्री बई में करिया जाता नहीं है तो यहां लिखेंगे अपने संपती का वैवार है नकज, ग्यरार्थिक और संपती के वेवारों का लेका यहां करते नहीं है संपती का वेवार है सीमोली को 15,000 का माल 10% वेवारी बट्टा से बेचा सीमोली ने 50% रकम तुरंत चुका दी अब यहां देखिए इस वेवार के अंदर आपको 50% रकम तुरंत चुका यानी पूरी-पूरी रकम मिली नहीं है यदि किसी वेवार के अंदर पूरी-पूरी रकम मिली हो तो ही वेवार कैसा गिनाएगा अन्यता उस वेवार को उतार गिन कर उसका लेखा किया जाएगा तो यहां टारीक लिखते हैं कितना? 23 नाम लिखेंगे सी मूली खाते सी मूली खाते बिल नमबर यहाँ पर आपको दिया है कितना 90 अब कितने का माले 15,000 का कितना प्रतीशत वैपारी बट्टा आए 10 प्रतीशत तो 15,000 का 10 प्रतीशत वैपारी बट्टा माइनस किया तो यह आया 13,500 ज्यान रखो हमेशा वैपारी बटा गटाने के बाद की रकम का अपने लेखा करेंगे उसके बाद तारीक 28 मेरे को क्या दिया हुआ है रिद्डी को 20,000 का माल विक्रे 10 प्रतीश अत्रोकर बटा से नकद से किया तो यहां इस परस्ट का गया है कि जो विक्री है वो कैसी है नकद विक्री है तो नकद वैवार का लेखा अपने करते नहीं है तो यहां लिखेंगे नकद वैवार है तारीक डालेंगे अटाइस लिखेंगे नकद वैवार है क्लियर तारिक उन्तिस में देखी मीट के पास से 15 आजार का माल बेजने का आदेश दिया अब यादेश दिया तो वैवार कैसा हो गया गैर आर्थिक वैवार हो गया तो गैर आर्थिक वैवार हो का भी लेखा अपने करते नहीं है तो तारिक डालेंगे 39 लिखेंगे 11 आर्थिक या 20 आर्थिक व्यवार है order दिया order मिला तो व्यवार कैसा हो गया 11 आर्थिक हो गया ठीक व्यवार है लास्त तारिक 30 में देखे ब्रज को 30,000 का माल 10 प्रतिशत व्यपारी बटा से बेचा तो ये कौन सी विक्री होई उदार बिक्री होई तो इसका लिखा आपने करेंगे तारिक लिखेंगे कितना 30 नाम लिखेंगे क्या व्रज खाते बिल नमबर आपको यहाँ पर दिया है कितना 95 कितने का माल है 30,000 का कितना प्रतिशत व्यपारी बटा 10 प्रतिशत माइनस किया 30,000 का 10 प्रतिशत 3,000 तो बचा कितना 27,000 क्लियर तो सब भी वैबार पूरे होगे अब यहाँ लिखेंगे कुल उदार बिक्री और टोटल करेंगे अपने चलिए 20,000, 9,500 13,500 27,000 का टोटल करो कितना हो गया 70,000 तो यहाँ लिखेंगे कितना 37,000 तो यह आपकी क्या आ गई कुल उदार बिक्री आ गई तो इस परकार आप साधी बिक्री बही तयार कर सकते हैं फिर द्यान अगना विद्याति मित्रों कि जिन वेवारों का लेखा अपने करते नहीं है उन वेवारों का इस पस्टी करण करना बहुत जरूरी है तो तारीक साध आपको लिखिए कि किस कारण से आप इस वेवार को ने लिखा चलि एक और सवाल करते हैं सवाल नमबर आठ जिसके अंदर आपको खाने वाली बिक्री बही तयार करने को का है तो देखिए कैसे खाने वाली बिक्री बही तयार करते है तो सबसे पहले देखिए वेवार के अंदर सवाल के अंदर दिया क्या है नीतिन स्टोर जो कपड़े का वेवारी है उसकी बही में खाने वाली बिक्री बही तयार करनी है और वो क्या करता है सूती, खादी और रेस्मी तीन परकार के कपड़े की खरीद बिकरी का दंदा करता है तो यहां आप कौन सा माल खरीद रहे हो उसके बारे में जानकारी दी हुई है तो यहां लिखेंगे सूती, खादी, रेस्मी तीन कॉलम तयार करेंगे और फिर कॉलम करेंगे कुल का या तारीक ग्राक का नाम जावक बिल नंबर और खाता प्रस्ट तो जितने परकार का माल दिया हो तो उस परकार के अनुसार आपको कॉलम तयार करने पड़ेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं चलिए 2015 मई एक जानकी स्टोर्स को 100 मिटर सूती कपड़ा प्रती मिटर 40 के बाव से 200 मिटर खादी प्रती मिटर रुपे 20 के बाव से 50 मिटर रेश्मी प्रती मिटर 200 के बाव से 10 प्रती शर्थ वैपारी बट्टा से क्या किया है बेचाए तो इ तो सबसे पहले वो क्या खरीद रहे हैं सूती कबड़ा करीद रहें तो यहां अपने लिख लिएते हैं सूती कभड़ा कितना 100 मिटर बाव क्या है उनका 40 तो ये कितना हो गया 4000 का कबड़ा उसके बाद 200 मिटर क्या करीद रहे है खादी खरीद रहे है तो यहां लिखेंगे खादी कितना मिटर खरीद रहे है 200 और उसका बाव कितना है 20 रुपे तो ये भी कितना हो गया दो सो कुने बीस चार अजार उसके बाद वो क्या खरीद रहे हैं रेशम खरीद रहे हैं तो यहां लिखेंगे रेशम कितना खरीद रहे हैं वो पचास मिटर और भाव क्या है उनका 200 तो 50 गुने कितना करेंगे अपने यहां पर 200 करेंगे तो यह कितना हो गया 10,000 कितना हो गया 10,000 अब यहां पर देखिए 10 प्रतिशत व्यपारी बट्टा का हुआ है तो प्रतिक में से 10 प्रतिशत व्यपारी बट्टा अपने क्या करेंगे गटाएंगे तो 4000 का 10% किया तो कितना हो गया 400 तो बचा कितना 3600 यह भी 4000 है 4000 का 10% 400 तो बचा कितना 3600 यहां 10,000 है 10,000 का 10% 1000 तो यहां रेशम कितना आया 9,000 अब देखिए इसको कैसे लिखेंगे तो यहां साल लिख लिएते हैं 2015 मई एक नाम दिया है जानकी स्टोर्स काते तो यहां लिखेंगे जानकी स्टोर्स काते बिल नमबर आपको कितना दिया हुआ है 125 तो बिल नमबर में लिख लिए 125 खाता प्रस्ट में 10 अब सूती कपड़ा कितना खरीता हैं उन्होंने 3600 वैपरी बटा गटाने के पार की रकम खादी कितनी है 3600 रेशम कितने का है 9000 का क्लियर अब तीनों का टोटल करके अपने क्या करेंगे कुल के अंदर रखेंगे तो 3600 चत्री सो बहुत तर और यह नो अनों साथ 16 16200 कि टोटल उन्होंने कितने की खरीदी की 16200 की चलिए दूसरे वैवार के अंदर चलते हैं गोपी ट्रेडर्स को 200 मिटर सूति कपडा प्रतिमीटर के बाव से 80 मिटर प्रतिमीटर 190 के बाव से 10 प्रतिश्र हम बैटा से साग पर बे चाहे और गोपी टडरस ने क्या है तुरंती आदी रती रती चुपाई है तो बहुत बहुत टुर나र लाइबार कैसी कि टूरता हो गया उदार q-mile और भाव क्या है उसका इतो चैंट přूल पस्अ कि यह हो गया श्चैंदुनी 121 चैंस को और उसके बाद क्या खरीद रहे हैं वो रेश्म करीद रहें खाधी वो खरीद रहें नहीं है तो यहां लिखेंगे रेश्म है कितना खरीद रहें रेशंग हो रेशंग खरीद रहें 80 मीटर 1190 के बावस्ते हैं 80 मीटर खरीद रहें कितना 190 के बावस दे तो 0 उतर 87,15 15,200 का माल खरीद रहें और कितना प्रतीशत वैपारी बटा है 10 प्रतीशत 10 प्रतीशत माइनस करेंगे अपने 12,000 का 10 प्रतीशत 1200 तो ये बचा 10,800 15,200 का 10 प्रतीशत कितना हुआ 15,20 माइनस करोगे तो कितना आएगा 13,680 ओकी राइट तो यहां लिखेंगे नाम तारिक कितनी दी हुई है आठ ग्राग का नाम लिखेंगे क्या गोपी ट्रेडर्स खाते गोपी ट्रेडर्स खाते बिल नमबर कितना है यहां पर दिया हुआ है आपको 126 126 अब यहां सूती कितने की खरीद रहे हैं वो 10,800 का खादी नहीं खरीद रहे तो खादी में 10 रेशम कितने की खरीद रहे हैं वो 13,680 अब दोनों को प्लस कर दो 10,800, 13,680 तो यह कितना हो गया 24,480 ओके चलिए नेक्स चलते हैं 15 तारीक में निसर्ग ट्रेडिंग कंपनी को 100 मिटर खा दी 50 मिटर रेशम करम सच चालिस और दोसों के बाव से क्या किये बेच है निसर्ग ट्रेडिंग कंपनी ने 10% वेपारी बट्टा और 10% रोकर बट्टा से रकम तुरंती चेक से चुका दी तो वेवार कैसा हो गया पिटा नकद हो गया तो नकद वेवार का तो अपने लेखा करते नहीं है चलिए तारिक 20 में देखते हैं पिटीस तोस ने 40 मिटर खादी, 50 मिटर सूती कपड़ा और 100 मिटर रेश्रम कपड़ा बेजने का आदेश दिया तो आदेश भी कैसा वेवार हो गया गयर आर्थिक तो तारिक 20 यहां लिखेंगे क्या गयर आर्थिक वेवार है ओके राइट चलिए नेक्स तारिक में चलते हैं 22 तारिक में प्रिती स्टोर्स को बिल नंबर 128 अंतरकत आदेश अनुशार माल करमसर 30 प्रती मिटर 50 प्रती मिटर और 220 प्रती मिटर के बाव से 10 प्रती सर्वेपारी बटा से बेज दिया सबसे पहले खादी कितनी है 40 मिटर क्या भाव दिया है उसका खादी का 30 तो तो यह हो गया कितना बारा सो फिर क्या खरीद रहें उपर से देखना है आपको आगे वाली तारीक से सुती कि सुती कितना खरीद रहे हैं वो 60 Miller सूती कपड़ा वाव क्या रोचास कर तो यह हो गया आपका 3000 इसके बाद क्या खरीद रहे हैं रेशिम तो रेशम कितना खरीद रहे हैं वो 100 मिटर और क्या भाव है रेशम का उनका 220 220 तो ये हो गया आपका 22,000 और कितना प्रतीशन व्यादपारी बटा है 10 प्रतीशन तो सब मैंसे 10 प्रतीशन माइनस कर देंगे तो इसका 120 या 1080 3000 का 10 प्रतीशन 300 बचा कितना 2700 22,000 का 10 प्रतीशन कितना हो गया 2200 22,000 मेंसे 2200 गटा दिया तो कितना बचा 19,800 ओके चलिए इसका लेखा कर देते हैं तो तारीख कितनी लिखेंगे 22 नाम क्या लिखेंगे क्या नाम है प्रिती स्टोर्स खाते तो यहां लिखेंगे प्रिती स्टोर्स खाते बिल नमबर कितना लिखेंगे आपको 128 अब यहां दिखेंगे सूती में कितना लिखेंगे 2700 खादी में कितना है 1080 रेशमी कितना है 19,800 चलो सब का टोटल कर दो पिटा कितना हुआ टोटल 13,580 हो गया चलिए नेक्स वैबर में चलते हैं देशाई एंड कमपनी को 15,000 का सूती कपड़ा 10% वैपारी बटा से बेचा अब बेचा यह दो दार भी करी है यह तो यहां लिखेंगे तारीक 24 देशाई एंड स्टोर्स एंड कमपनी एंड कमपनी खाते बिल नमबर आपको दिया है 129 अब यहां उन्होंने सिर्फ क्या करीदा है सूती कपड़ा करीदा है 15,000 का वो भी 10% वैपारी बटा से तो 10% माइनस किया तो कितना है 13,500 और कुछ फरीदा नहीं है तो डारेक यहां रकम कुल में भी लिख देंगे 13,500 फीरे DCM स्टोर्स को 20,000 की खाजी 5% वैपारी बटा और 18% वर्षेक जोड़ कर बिल नमबर क्या किया 130 बेज दिया तो यहां तारिक डालेंगे कितना 30 तो यहां नाम क्या लिखेंगे DCS स्टोर्स खाते यहां लिखेंगे DCS स्टोर्स खाते स्टोर्स खाते बिल नमबर आपको दिया है कितना 130 अब 20,000 की खादी और 5% क्या है वैपारी बटा तो 20,000 का 5% करेंगे तो कितना होगा 1000 तो बच्चा कितना 19,000 तो 19,000 का लेखा आपने यहां पर करेंगे तो क्या खरी जाए उन्होंने खादी खरी दी तो खादी में लिखेंगे कितना 19,000 खादी में कितना लेखा बिटा 19,000 का लेखा अपने खादी के अंदर कर दिया तो यहां पर भी कितना हो गया 19,000 अब जो वशेक का हुआ है वशेक का लेखा अपने यहां पर भी करेंगे नहीं वस्षेग जो है वो क्या आएगा जावक पूर्टी गेंद्री वस्षेग और आएगा अपना क्या है जावक पूर्टी राज्य वस्षेग इतना प्रतीशत है एटीन प्रतीशत यानि नौनों प्रतीशत करके किसका 19,000 का और अपने कहां पे लिखेंगे उसको रोक कर भी रूप को मुक्य रोधनामचा में लिखेंगे कहां लेखा होगा उसका मुक्य रोधनामचा में लेखा करेंगे तो इतना करने के बाद आप अपने क्या करेंगे टोटल करेंगे तो यहां लिखेंगे क्या कुल उदार बिक्री क्या लिखेंगे कुल उदार बिक्री उसके बाद सबका आपने क्या कर देंगे टोटल कर देंगे तो जो टोटल है वो आपको यहां पर लिख देना है तो यहां खास द्यान रखना है कि जब भी आपको इस परकार का सवाल दिया हो तो जो calculation आप कर देजिए और हमेशा वेपारी बट्टा प्रतिक माल वस्तु के अंदर से गठा कर आपको रकम क्या करना है नेट रकम जो है वो आपको कॉलम के अंदर लिखनी है और उसका टोटल जो है वो सवाल वेवस्ती समझ में आ चुके होंगे इससे लिलेटेड उदारन भी आपको दिये हैं उसकी प्रैक्टिस करें तो थैंक यू वेरी मच जैहिन जै भारत स्वस्तर रहिए मस्तर रहिए